आग थू आग थू आग थू। यार अगर तुम्हारे पास बीवी इस तरह की आइटम बॉम्ब है तो उसकी ली जाती है खबर, गलत मतलब मत सोचना। तो अगर आप लोग उसकी नहीं लोगे खबर तो वो घर छोड़कर भागी जाएगी ना। खैर आज हम लोग बात कर रहे हैं Runaway Lugaai, जो कि आपको MX Player पे देखने को मिलेंगी। सॉरी विमल प्रेजेंट बोलो जुबान केसरी Runaway Lugaai, जिसमें टोटल 10 एपिसोड है। इसके हर एक एपिसोड ऑलमोस्ट 19 मिनट से लेकर 29 मिनट्स के बीच में ही है। और शो की कहानी फोकस करती है रजनीकांत सिन्हा, जो कि एक जज है, उनके फादर एक पॉलिटिशियन है और उनकी एक बीवी भी है जिसका नाम है बुलबुल, जो कि एकदम झन्नाटेदार, पता नहीं भोजपुरी मुझे नहीं मालूम है, एकदम बवाल बीवी होती है, जो समझ सकते हो ना यार। तो अब कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब बुलबुल भाग जाती है घर छोड़कर। तो अब ऐसे में रजनीकांत अपनी बीवी को किस तरह से ढूंढते हैं, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये शो देखना पड़ेगा। मैं इतना ही कह सकता हूँ कि अगर आपको एक ऐसा शो देखना है जहाँ पर आपको डबल मीनिंग के जोक्स, कुछ ऐसी सिचुएशन जो कि एडल्ट है, अगर उस टाइप के शोज़ देखना तो यार ये शो बिल्कुल आपके लिए। थ्रू आउट the show बहुत ही ज़्यादा आपको हंसाता है। और जो भोजपुरी लैंग्वेज जो लोग ने डायलॉग्स यूज़ किए ना, वो आप सुनोगे तो आपको सच में हंसी आएगी। और लिटरली जिसकी राइटिंग है मुझे बहुत अच्छी लगी पर्सनली। मतलब आजकल जो तो सिचुएशन जो चल रहा है टेंस माहौल, तो उसमें इस तरीके की कॉमेडी आपका एक रिलीफ बनती है। और अगर कैरेक्टर्स की बात करें तो हर एक कैरेक्टर को एकदम हिलेरियस लिखा है, और स्पेशली संजय मिश्रा सर के कैरेक्टर को और नवीन कस्तूरिया के कैरेक्टर को इतना ज़्यादा फनी लिखा है कि मतलब इन दोनों के बीच की केमिस्ट्री, और जब जब ये लोग दोनों आपस में भिड़ते हैं, बाप बेटे का रोल किए, वो सीन आपको मतलब इतना अच्छा लगेगा पूरे शो में। यार <laughs> मैं क्या बोलूँ, मैं अभी जस्ट कंप्लीट किया और मैं यही सोच रहा था कि कब ये ख़त्म हो और कब मैं इसका रिव्यू करूँ। उसके अलावा रवि किशन, जिनकी एंट्री काफ़ी देर बाद होती है शो में, लेकिन यस बहुत ही उनका जो एक भोजपुरी एक्टर है तो यार उनका जो एक्सेंट है वो आप फील कर पाते हो जब उनको इस तरह का रोल देते हैं जहाँ पर उनको as a Bhojpuri actor Ravi Kishan का ही रोल करना पड़े तो वो किस तरह का करेंगे। सिनेमेटोग्राफी अच्छी है, BGM भी ओके है। और एडिटिंग की बात करो तो यस ये शो में एक नेगेटिविटी आ जाती है कि भाई 10 एपिसोड तक इसको खींचने की क्या ज़रूरत थी। अगर इसमें 7 एपिसोड या 8 एपिसोड होता तो वो बहुत ज़्यादा होता है। वो भी अभी तक देखकर ऐसा लगता है कि इसका सीजन 2 आएगा, तो ये थोड़ा बहुत बुरा लगता है। हर एक एक्टर ने अपने हिस्से के रोल को बहुत ही अच्छी तरह से निभाया, लेकिन हाँ नवीन कस्तूरी का यहाँ पर जो रोल है वो एकदम सीधा साधा लड़का है, मतलब उसने अपने इस रोल को बहुत ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से निभाया। और हाँ संजय मिश्रा सर, भाई मैं कुछ नहीं बोल सकता, you are a legend. आप स्क्रीन पर आते ही हमको हंसी आने लगती है। आप सोचो कि आप किस लेवल के एक्टर है सर, वैसे हम लोग कौन होते हैं आपको बताने वाले। और रवि किशन की बात करो तो यार जिंदगी झंडवा फिर भी घमंडवा, <laughs> उनका मुझे परफॉर्मेंस हमेशा अच्छा लगता है। बाकी आर्या बब्बर भी है इसमें, एज अ कैमियो ही समझ लो, उनका काम ठीक ठाक है। और रूबी सिंह ने भी अपने हिस्से के रोल को अच्छी तरह से निभाया। हालांकि मुझे कहीं से भी एक्ट्रेस नहीं लगती, लेकिन आजकल ग्लैमर चलता है तो बस चलता है। हाँ उस पुलिस ऑफिसर का भी मुझे रोल बहुत अच्छा लगा। और एक चैतन्य त्रिपाठी जिन्होंने <laughs> इस तरीके की जो हंसी की है ना वो मतलब आप जब हंसेंगे तो आपको खुद हंसी आने लगेगी। तो बस मैं इतना ही कहूँगा कि अगर आपको ये शो देखना देखो, ये फैमिली के साथ बैठ के नहीं देख सकते हैं। मैं इसको रेटिंग दूंगा 7 आउट ऑफ 10। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।